हेलो, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? 2019 बीत गया और जाते जाते हमारे मुल्क को एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पोजीशन मिल गई है हमारे मुल्क में, और वो है CDS की पोजीशन। हमारे जो पहले CDS हैं वो हैं जनरल बिपिन रावत साहब, और CDS मतलब chief of defence staff, जो कि तीनों सेनाओं को, मिलिट्री को, नेवी को, आर्मी को, इन तीनों को जो कमांड करेगा वो CDS होगा। और ये 4 स्टार पोजीशन होगी क्योंकि 5 स्टार पोजीशन इसको नहीं दी गई। ये होता है कि फिर सारा पावर उन एक ही पोस्ट में नहीं दिया जाए ताकि सारी पावर कंसोलिडेट ना हो, तो ये 4 स्टार पोजीशन रहेगी। और इससे पहले भी एक पोजीशन थी जो तीनों सेनाओं के चीफ को इकट्ठा लाने के लिए थी, और वो थी chairman of the chief of staff committee की पोजीशन, लेकिन अब वो पोजीशन खैर ख़त्म कर दी गई है। अब अगर मैं इसको आसान लफ्ज़ों में कहूँ तो CDS की पोजीशन, जो CDS का जो पद क्रिएट हुआ है, ये बात निकली कहाँ से? तो जब 1999 का जो कारगिल वॉर हुआ था तभी काफ़ी मेजर कदम उठाए गए थे इस मुल्क की सिक्योरिटी और डिफेंस के लिए, और उसमें एक यही था कि CDS की पोजीशन क्रिएट की जाएगी, और दूसरा था कि अपने देश का GPS, जो कि नाविक नाम का GPS अपना हमारा हो चुका है, और CDS की जो पहली तैनाती थी वो अब हो चुकी है। और काफ़ी लंबा वक्त लग गया, 20 साल का वक्त काफ़ी लंबा वक्त होता है, बट वही है कि कुछ डिबेट हुई, ये चीज़ हुई कि सारी पावर एक ही पोजीशन में ना चली जाए, तो इसलिए इसको 4 स्टार रखा गया है। अगर इसके टेन्योर की बात करूँ तो ये 3 साल या 65 इयर्स तक रहेगा। मान लीजिए अगर 64 इयर्स की एज में कोई CDS बनता है तो केवल 1 साल ही उनकी सर्विस रहेगी। तो it is very important position for the country, for the defence. And अगर हम बात करें हमारे मुल्क को, देखिए काफ़ी सारे मुल्क बॉर्डर करते हैं, और मैं जिस सीक्वेंस में नाम ले रही हूँ उन्हीं सीक्वेंस में इनकी बॉर्डर हमारी बॉर्डर को टच करती है। बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफ़गानिस्तान, ये जो कंट्री हैं ये हमारे देश की सीमा इन कंट्री से लगती है, और ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जो भी थ्रेट हैं उनकी तरफ से, ख़ास करके पाकिस्तान और चीन की तरफ से लगातार ख़तरा बना रहता है। हमारे काफ़ी सोल्जर शहीद होते हैं। पाकिस्तान तो खैर अपनी हरकतों से बाज़ नहीं आने वाला, लेकिन हमको भी उसको मुंह तोड़ जवाब देना आता है। तो ये जो CDS की पोजीशन है ये बेहतर तालमेल के लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि तीनों सेनाओं में एक बेहतर तालमेल बना रहे और जो भी है और इम्प्रूवमेंट हो, जो डिफेंस सिस्टम है वो इम्प्रूवमेंट हो। और ये जो CDS है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर ही वर्क करेंगे।
और इनका एक अलग डिपार्टमेंट होगा, जो डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स होगा, DMA, वो इसके लिए उसका अलग गठन किया जाएगा। तो मैंने जितना हो सका आसान लफ्ज़ों में बताने की कोशिश की है CDS, क्योंकि बहुत सारे लोगों को अभी भी नहीं समझ में आ रहा है कि क्या CDS, ये क्या बन गई, कुछ क्लैरिटी नहीं है। और न्यूज़ पे जिस तरह से दिखाया जाता है बहुत ही टेक्निकल वर्ड्स में भी बताया गया है और बहुत ही आसान लफ्ज़ों में भी। तो मैंने जितना हो सका है आसान लफ्ज़ों में CDS को बताने की कोशिश की है। और खैर अपना और अपने मुल्क का ख़याल रखें और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें वीडियो। और thank you so much. बस आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और दिन किसी और सब्जेक्ट के साथ। Thank you, अल्लाह हाफिज़।